Hello students, so today we are going to start your chapter number third, that is atoms and molecules. तो चैप्टर का क्या नाम है गाइस? ATOMS AND MOLECULES, ठीक है, ATOMS AND MOLECULES. तो इस चैप्टर में हम सब कुछ पढ़ेंगे, एटम क्या होता है, मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं और उनसे रिलेटेड अलग अलग टाइप की टर्म्स हैं उन सब के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो इम्पोर्टेंट चीज़ आ रही है आपके चैप्टर में, that is law of conservation of mass. तो क्या बोलता है law of conservation of mass? सबसे पहले दिया किसने था? तो एक फ्रेंच केमिस्ट थे एंटोन वॉन लेवेसियर, ठीक है। तो इन्होंने दिया था 1774 में law of conservation of mass. जैसे इसका नेम है कंजर्व, मतलब बचा के रखते हैं मास को, ठीक है, चेंज नहीं आएगा उसमें। तो ये क्या बोलता है देखो, mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. तो ये इसकी पहली डेफिनेशन है। बोलते हैं जो मास होता है किसी चीज़ का, उसको ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन के अंदर। ओके, पहली डेफिनेशन। अब सेकंड एक और डेफिनेशन है इसकी, किसी केमिकल प्रोसेस में जो कि एक क्लोज सिस्टम में हो रहा है, जो रिएक्टेंट का मास होगा, ठीक है, mass of the reactant that must be equal to the mass of the product. अब आपको पता होना चाहिए रिएक्टेंट क्या होते हैं और जो सब्सटेंसेस हम ऐड कर रहे हैं बाद में जाके वो किसी प्रोडक्ट में चेंज हो रहे हैं। तो ये जो लेफ्ट साइड के होते हैं इनको हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, ओके। और जो हमारा राइट साइड पे चीज़ बनती है that thing is called product. तो हम क्या बात कर रहे हैं कि किसी क्लोज सिस्टम में अगर कोई रिएक्शन हो रहा है तो उसमें जो आपके रिएक्टेंट होंगे उनका मास प्रोडक्ट के मास के बराबर होना चाहिए और होता है। तो इसको बोलते हैं law of conservation of mass, ठीक है। अब नेक्स्ट हम करेंगे आपका लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। तो एक पहले इसका एग्जांपल देखते हैं। Law of conservation of mass था, उसका एग्जांपल ये दिया हुआ है। कार्बन प्लस ऑक्सीजन जब आपस में कंबाइन करते हैं तो ये दोनों रिएक्टेंट है और ये प्रोडक्ट बन गया। तो जो रिएक्टेंट है कार्बन का मास हमारे पास 12 ग्राम होता है, ऑक्सीजन का 32 ग्राम, ठीक है। तो प्रोडक्ट जो सी ओ टू है इसका अगर हम मास निकालते हैं तो इसका मास होता है 44 ग्राम। तो 12 प्लस 32 हो गया आपका 44। तो दोनों साइड पे मास बराबर है। तो ये तो हमारा लॉ बोलता है कंजर्वेशन ऑफ मास का कि किसी क्लोज सिस्टम में अगर रिएक्शन हो रहा है तो उसमें रिएक्टेंट का जो मास होगा that will be equal to the product, okay. Next आता है आपका लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। तो जैसे इसका टर्म है डेफिनेट प्रोपोर्शन में कंबाइन करेंगे, मतलब बोलने का है। तो ये लॉ दिया था आपका लुइस प्रोस्ट ने, ठीक है। तो क्या बोलता है ये law? That a chemical compound always consist of the same element combined together in a same ratio. किसी केमिकल कंपाउंड में कंपाउंड जो होता है हमेशा एक जैसे एलिमेंट होते हैं उसके अंदर और वो हमेशा एक ही रेशो में कंबाइन करते हैं।
इररिस्पेक्टिव ऑफ the method, ठीक है, ऑफ प्रेपरेशन। तो कोई भी मेथड चाहे उसमें प्रेपरेशन के लिए यूज़ करें हम, डायरेक्ट इनडायरेक्ट किसी भी तरीके से, बट जो उसमें एलिमेंट्स कंबाइन करेंगे टुगेदर वो हमेशा सेम रेशियो में करेंगे और सेम एलिमेंट होंगे हमेशा, ठीक है। अब इसमें आपका जो एग्जांपल आता है वो लिया हुआ है आपका वाटर का, ठीक है। जो वाटर है एक कंपाउंड है, इसमें आपके एलिमेंट कंबाइन करते हैं हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हमेशा, चाहे आप इंडिया का वाटर ले लो, श्रीलंका का ले लो, पाकिस्तान का ले लो, ऑस्ट्रेलिया का ले ले लो, ठीक है, यूएसए का ले लो, चाइना का ले लो, वाटर की जो कंपोजिशन होगी वो सेम रहेगी। हाइड्रोजन हमेशा ऐसी रेशो में कंबाइन करेगा और ऑक्सीजन भी वन इज टू जो भी आपकी रेशो है, ठीक है, दो एटम आपके हाइड्रोजन के कंबाइन करते हैं और एक ऑक्सीजन का। तो इसमें आपका जो रेशो रहती है हमेशा हाइड्रोजन टू ऑक्सीजन वो रहती है टू इज टू सिक्सटीन, ठीक है, और which is further equal to one is to eight ratio, ठीक है। तो ये था आपका law of definite proportion. Next topic आता है हमारा एक इम्पॉर्टेंट थ्योरी जो कि दी थी जॉन डाल्टन ने, ठीक है। इसको हम डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी बोलते हैं। तो क्या बोलता था वो कि ऑल मैटर, कोई भी मैटर है, चाहे एलिमेंट है, चाहे कंपाउंड है या मिक्सचर है, वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना है, उन पार्टिकल को हम बोलते हैं एटम्स, ठीक है। तो इस थ्योरी के मेन मेन पोस्टुलेट्स जो हैं वो इस तरीके से हैं। फर्स्ट बोलता है all matter are made up of, जो हमने अभी बोला, छोटे छोटे टाइनी, टाइनी का मतलब बहुत छोटी चीज़ें होती हैं, छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बनता है, उन पार्टिकल को हम बोलते हैं ATOMS, ठीक है, जो कि किसी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। फिर आता है आपका सेकंड पॉइंट, तो बोलता है ATOMS are individual particles which can not be created और destroyed in a chemical reaction. तो एटम जो है वो इंडिविजुअल पार्टिकल है जिसको हम किसी रिएक्शन में ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना तो उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, मतलब छोटी यूनिट है सबसे छोटी, उसको ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट बोलता है कि किसी पर्टिकुलर एलिमेंट, गिवन एलिमेंट के जो ATOMS होंगे they will be identical in mass and the chemical property, तो उनका मास और केमिकल प्रॉपर्टी सेम रहेगी, ठीक है। अगर हम डिफरेंट एलिमेंट की बात करें तो उनके मासेस और केमिकल प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट होंगी। नेक्स्ट आता है atom combine in the ratio of small whole number to form compound. तो एटम जो होते हैं हमेशा छोटी छोटी होल नंबर रेशो में कंबाइन करते हैं कंपाउंड बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद last point, the relative number of kinds of atom are constant in a given compound. तो कितना नंबर में एटम जो होंगे कंबाइन करेंगे किसी फिक्स्ड पर्टिकुलर कंपाउंड में, वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये थे important postulate Dalton's atomic theory के। नेक्स्ट टर्म आती है आपकी एटम क्या होता है। तो atom is the smallest particle of the element which can take part in chemical reaction, it may or may not exist freely. तो एटम बोलते हैं सबसे छोटा पार्टिकल होता है जो कि किसी कैलम सॉरी किसी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है और वो फ्रीली एग्जिस्ट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। Then comes the molecule. What is molecule? जब स्मॉलेस्ट पार्टिकल है बोलते हैं मैटर का, ठीक है। मैटर में आपके एलिमेंट भी आते हैं, कंपाउंड भी आते हैं, which can exist in a free state, ठीक है। तो ये था आपका atom and molecule. Next topic आता है आपका एटॉमिसिटी, ठीक है। तो what is atomicity? The number of atom contain in a molecule of a substance. तो किसी सब्सटेंस के मॉलिक्यूल में कितने नंबर ऑफ एटम होते हैं उसको हम बोलते हैं उसकी एटॉमिसिटी, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल देखो, एग्जांपल दिया हुआ है इसी से। ओजोन हमारे पास एक सब्सटेंस है, उसका फॉर्मूला होता है ओ थ्री, ठीक है। ओ थ्री मतलब ऑक्सीजन, सॉरी ओ जो ऑक्सीजन का एटम है वो थ्री कंबाइन करते हैं तब बनता है ओ थ्री। तो ओजोन में थ्री होते हैं, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई? थ्री। नेक्स्ट है आपका फॉस्फोरस। तो फॉस्फोरस जो होता है चार एटम्स के कंबाइन करने से बनता है, तो इसलिए इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई? फोर। सल्फर जो होता है उसमें एट होते हैं, ठीक है, तो एट एटम्स के कंबाइन करने से बनता है सल्फर, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई? एट। ऑक्सीजन है ओ टू है, ठीक है, दो एटम कंबाइन कर रहे हैं तो इसलिए इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई? टू। अब एटॉमिसिटी के बेसिस पे हम मॉलिक्यूल को क्लासीफाई कर सकते हैं मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक एंड ट्रायटॉमिक। तो ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें सिंगल एटम होता है उनको हम बोलते हैं मोनोएटॉमिक। लाइक देखो ये गैसेज है, हीलियम हो गई, नियॉन हो गई, आर्गॉन हो गई, ये सिंगल एटॉमिक फॉर्म में होते हैं। लाइक हीलियम ऐसे ही हो गया, ऐसा नहीं एच ई टू लिख दिया, ठीक है, that will be wrong. So next है आपका बाय सॉरी डायटॉमिक। तो डाई का मतलब होता है टू के लिए, तो दो एटम्स कंबाइन किए होते हैं इनमें। देखो जितने भी हो गए आपके, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन, क्लोरीन, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो इन सब में हमारे पास क्या है, दो एटम कंबाइन किए हुए हैं। ट्राई एटॉमिक, ट्राई का मतलब थ्री होता है, तो इसमें थ्री एटम है लाइक ओजोन, ठीक है, सी ओ टू हो गया, दो ऑक्सीजन है, एक कार्बन है, नाइट्रोजन एक है, दो ऑक्सीजन है, तो ये हो गया आपके एटॉमिसिटी के बेसिस पे मॉलिक्यूल थ्री टाइप के होते हैं, मोनोएटॉमिक, डायटॉमिक एंड ट्रायटॉमिक।
फिर आते हैं आपके सिंबल्स। तो सिंबल कहते हैं चिन्ह किस चीज़ के। तो एब्रीवेशन जो हम यूज़ करते हैं किसी एलिमेंट को शो करने के लिए, दिखाने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए, उसको हम बोलते हैं उसका सिंबल। तो फॉर एग्जांपल कुछ एक आपने याद रखना है, ऑक्सीजन का सिंबल होता है ओ, नाइट्रोजन को हम एन से शो करते हैं, ठीक है। अच्छा, कई बार क्या होता है दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट सेम ही इनिशियल लेटर से स्टार्ट होते हैं, तो उस केस में हम क्या करते हैं उससे नेक्स्ट जो वर्ड आता है उसको उसके साथ लिख देते हैं। लाइक बेरियम है तो बेरियम में हमने बी था, यहाँ पे बिस्मथ या बोरोन है उसमें बी आता है, बट बेरियम में हमने ए लगा दिया इसके साथ, ठीक है, और बिस्मथ में आई लगा दिया, तो अब ये बिस्मथ का बन गया और ये बेरियम का सिंबल बन गया। वैसे ही आपके बहुत सारे होते हैं, हाइड्रोजन का एच होता है, हीलियम का एच एच आ गया, लिथियम का एल आई हो गया, ठीक है, वैसे बेरिलियम का बी हो गया, बोरोन का बी, कार्बन का सी होता है, ठीक है, नाइट्रोजन का एन हो गया। तो ये सारे सिंबल्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है that is your symbols of some elements जो कि डिराइव किए जाते हैं उनके लैटिन नेम से, ठीक है। लाइक सोडियम होता है तो सोडियम का सिंबल एस ओ नहीं होता या ऐसे नहीं होगा, इसका सिंबल होता है हमारे पास एन ए। क्यों? क्योंकि इसका जो लैटिन नेम है that is नाटेरियम, ठीक है। तो वैसे ही कॉपर है, कॉपर का सिंबल हम सी यू लिखते हैं, तो इसका सिंबल वैसे सी ओ हो सकता था या सी, बट इसका जो लैटिन नेम है that is cuprum, तो वहाँ से इसका सिंबल आ गया सी यू. पोटेशियम का कैलियम, ठीक है, तो इसलिए इसका सिंबल है के ए। आयरन फेरम हो गया एफ ई सिंबल। नेक्स्ट है आपका मरकरी, तो इसमें हाइड्रोकायरम, तो इसका सिंबल है एच जी होता है टंगस्टन का, वॉल्फ्रैम, तो इसका डब्ल्यू आ गया सिंबल। इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है आपका what is ion. तो ion is a charged particle, जिसके ऊपर चार्ज होगा, ठीक है। अब बनता कैसे है, वो बनता है आपका लॉस या गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। बड़ी इजी सी डेफिनेशन है, इंपॉर्टेंट है। तो ion is a charged particle which is formed by loss और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब ion they can be of three types, cation, ठीक है, बेसिकली टू टाइप रखो आप। केटायन क्या होते हैं जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा, तो ये बनता कब है, it is formed by the loss of electron. और लॉस, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे होता है, फॉर एग्जांपल हमारे पास मान लो हम ले लेते हैं सोडियम, एन ए सिंबल होता है, इलेवन इसका एटॉमिक नंबर है। अब मान लो इसके पास कोई और एलिमेंट आ गया लाइक क्लोरीन आ गया, जिसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए था, इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया, ठीक है। तो अब इसके पास इलेवन थे, एक दे दिया मतलब चला गया इसमें से एक, तो माइनस वन हो गया, तो कितने बचे इसके पास, टेन।
तो इसने एक दिया, इसके पास बच गए टेन, दिया तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, ठीक है। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से जो चार्ज आता है that is your positive, और जिसके ऊपर आता है वो बनता है कैटायन। वैसे ही अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेता है किससे, लाइक क्लोराइड ने, क्लोरीन ने लिया, तो इसके ऊपर क्या हुआ, एक नेगेटिव आ जाएगा एक, ठीक है। तो इसलिए जब कोई लेता है किसी दूसरे से एलिमेंट से इलेक्ट्रॉन, तो उसके ऊपर आता है नेगेटिव चार्ज और उसको हम बोलते हैं anion. Okay, so two types of ions are there, cation and anion. उसके बाद एक और टाइप के आयन होते हैं, उनको हम बोलते हैं पॉलीएटॉमिक आयन। ये आपका क्वेश्चन भी है एक्सरसाइज का। पॉलीएटॉमिक, सॉरी पॉलीएटॉमिक क्या होता है, पॉली का मतलब होता है मैनी, पॉली कहीं पे भी लगे उसका मतलब मैनी, बहुत सारी चीज़ों की बात कर रहे हैं। एटॉमिक मतलब एटम, तो बहुत सारे एटम या ग्रुप ऑफ एटम बोल सकते हैं हम। जब किसी पर्टिकुलर चार्ज को कैरी करते हैं अपने ऊपर तो उसको हम बोलते हैं पॉलीएटॉमिक आयन। लाइक ये आ गया, यहाँ पे क्या है हमारे पास एक नाइट्रोजन है, चार हाइड्रोजन है, ठीक है। तो इनकी ग्रुपिंग हुई है एन एच फोर, तो इसके ऊपर है पॉजिटिव चार्ज। ये पूरा जो हमारे पास ग्रुप है एटम्स का, नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन का, ये अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज लेके जा रहे हैं, तो इसको हम बोलेंगे पॉलीएटॉमिक आयन है। किसका, अमोनियम आयन का, ठीक है। वैसे हमारे पास एक और दिया हुआ है सी ओ थ्री टू नेगेटिव, तो ये नेगेटिव चार्ज लेके जा रहे हैं, तो ये भी एक पॉलीएटॉमिक का एग्जाम्पल है और इसका नाम है carbonate ion. Okay, so next चीज़ आती है आपकी वैलेंसी। What is valency? कोई एटम जितने इलेक्ट्रॉन लूज़ कर सकता है या गेन कर सकता है या फिर शेयर कर सकता है किसी दूसरे एलिमेंट के साथ, उसको हम बोलते हैं उसकी वैलेंसी। इसकी एक और सिंपल सी डेफिनेशन है that it is the combining capacity of an atom of an element. तो किसी पर्टिकुलर एटम की दूसरे एटम के साथ या एलिमेंट के साथ कंबाइन करने की जितनी कैपेसिटी होती है उसको हम बोलते हैं उसकी वैलेंसी। फॉर एग्जांपल इसमें मैं आपको कार्बन का दूंगी। कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स, ठीक है। तो कार्बन की जो वैलेंसी होती है, ठीक है, वो आती है आपकी फोर, फोर वैलेंसी होती है। इसका मतलब कार्बन फोर इलेक्ट्रॉन जो होता है वो शेयर कर सकता है किसी के साथ, फोर बॉन्ड बना सकता है। तो इस तरीके से इसकी वैलेंसी कितनी हुई, फोर, इसको हम बोलेंगे वैलेंसी। तो कार्बन की वैलेंसी वैसे भी आप याद रखना फोर होती है। चीज़ है आपका केमिकल फार्मूला क्या होता है, तो it is a short method of representing chemical elements and compound. तो कोई भी केमिकल एलिमेंट या कंपाउंड होते हैं उनको दिखाने का सबसे छोटा सा सिंबॉलिक फॉर्म है, जब हम उनको दिखाते हैं तो उसको हम बोलते हैं उसका केमिकल फार्मूला। तो उसको लिखने के लिए कुछ एक रूल्स होते हैं, ठीक है। तो मेन मेन हम देखते हैं। सबसे पहले write the correct symbol of the two element. जो भी हमारे पास हमारे पास एलिमेंट उसके सिंबल लिख दो पहले। जैसे एल्यूमिनियम ऑक्सीजन दिया हुआ है तो हमने क्या किया, एल्यूमिनियम भी लिख दिया, ऑक्सीजन का सिंबल भी लिख दिया। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है above each symbol write the correct valency, ठीक है। तो अब एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी है वो इसके ऊपर लिख दो, ऑक्सीजन की कितनी है वो इसके ऊपर लिख दो सुपरस्क्रिप्ट ने, ठीक है।
नेक्स्ट है criss cross the valency and drop the algebraic sign. तो अब हमने क्या करना है, ये जो वैलेंसीज हमने लिखी इनको क्रॉस कर देना है। लाइक एल्यूमिनियम की जो वैलेंसी है थ्री पॉजिटिव, ठीक है, उसको हमने वहाँ लिख देना है ऑक्सीजन के बेस पे, ठीक है, सबस्क्रिप्ट में, और ऑक्सीजन की जो वैलेंसी है उसको लिख देना है एल्यूमिनियम के पास। इसको बोलते हैं criss cross, criss cross rule, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये लिख दिया यहाँ पे। रूल क्या बोलता है, when the subscript is number one subscript is not written. तो अगर वन है सब हमारे पास जो उनकी वैलेंसी है, ठीक है, लाइक this case, तो इसमें हमें इनको लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे ही अगर इक्वल होती है, न्यूमेरिकली इक्वल होती है इनकी वैलेंसी, तो उसको भी हमें लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, like C A two positive O two negative, तो इसलिए हमने उसको दोनों को कैंसिल आउट करके डायरेक्टली लिख लिया सी ए ओ। नेक्स्ट कंसेप्ट आती है मोल कंसेप्ट। तो मोल क्या है, it is the amount of substance, किस सब्सटेंस का अमाउंट है that contain as many elementary entities as there are ATOMS in exactly twelve gram of C twelve. तो जितने ट्वेल्व ग्राम ऑफ सी ट्वेल्व के अंदर ATOMS आते हैं उतने उसमें एलिमेंट्री एंटिटीज़ होगी, तो उसको हम बोलेंगे वन मोल, ठीक है। की जो वैल्यू होती है that is six point zero two two into ten is to the power twenty three particle, okay. ये थी इस चैप्टर के बारे में इम्पोर्टेंट टर्म्स, ठीक है, टॉपिक्स। बाकी अगर बाई चांस कोई रह गया होगा that we will do in the question section. So thanks for watching and keep studying, stay safe.